सबसे खुशल तेज गेनबाजों में से एक भारत के जहीर खान इंडिनों अबुधाबी में T10 लीग में अपना कमाल दिखा रहे हैं हाली में उन्होंने दिल्ली बुल्स की तरफ से खेलते हुए प्रतिदवन्दी टीम कलंदर्स के एक ओवर में दो खिलाडियों को बोल्ड किया जहीर की गेनबाजी देख उनकी पतनी सागरी का इतनी एकसाइटीड हुई कि खुद को रोक नहीं पाई और खुशी से जुमने लगी इसका वीडियो शोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है दिल्ली बुल्स के 99 रनों के लक्षे का पीछा करते हुए जब कलंदर्स के खिलाडियों को जहीर ने अपने चोथे ओवर में परेशानी में दाला चोथे ओवर की पहली गेन पर उन्होंने लोरी इवांस को बोल्ड किया इसके बाद इसी ओवर में पाचवी गेन पर पीटर ट्रेगो को मातर तीन रन पर पवेलियन भेज दिया जहीर खान दवारा एक ओवर में दूसरा बोल्ड करने के बाद उनकी पतनी खुशी से जूमने लगी इसका एक वीडियो भी उन्होंने इंस्टाग्राम पर शेयर किया है सागरीका ने वीडियो शेयर करते हुए लिखा एक्सक्यूस माइ एकसाइटमेंट जहीर खान एक बार फिर अपने सर्वसेश परदर्शन की ओर इस वीडियो को धाई लाग से जादा बार देखा जा चुका है और लोग जहीर खान को खूब प्यार भी दे रहे है मैच की बात करें तो दिल्ली बुल्स ने पहले बलेबाजी करते हुए आठ विकेट गवाकर दस ओवर में 98 रन बनाए थे हाला कि ये लक्षे काफी नहीं था और कलंदर्स ने एक गेंद रहते 104 रन बनाते हुए इसको हासिल कर लिया जिस करण जहीर खान की टीम को हार का सामना करना पड़ा तो आपको ये जानकारी हमारी कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताए और ऐसी ही तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए देखते रहे क्रिकेट केसरी अगर आप ये वीडियो हमारी फेस्बुक पर देख रहे है अपको ये और दूर आपाभ argument olm ऑगर ये वीडियो हमारी क्लाप बड़ी खेखते जरूरी केक dwर आपको येवयदे कापको लिए्योग व्सटपवल पेखने क्या नया तून करनester गगिए Лवश च ाली त सुरतेश में पूल झाली गूलिस इंस से झाले